हेलो दोस्तों, मैं हूं मंजू कुमारी और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज जो सबसे मेन मुद्दा है, आज मैं उस पर बात करना चाहती हूँ। अभी जैसे क्या होता है कि सारे बच्चे जो है प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करते हैं exams की, ठीक है। जैसे अभी सारे, जैसे अभी मैं एन सी ई आर टी की जो बात करती हूँ, अगर जैसे हमारे जो टेंथ और प्लस टू का जो बोर्ड का होता है ना, अ, मतलब टेंथ का होता है और अपना प्लस टू, ये दोनों क्लास जो है वो बोर्ड की होती हैं, है ना। तो अभी बच्चे क्या करते हैं कि पेपर के लिए पूरी प्रिपरेशन अच्छे से करते हैं, पढ़ते हैं, इवन बहुत सारे अलग-अलग जो गाइड वगैरह हैं, सैम्पल पेपर हैं, हर तरह का यूज़ करके मतलब पूरी तैयारी करके जाते हैं पेपर देने। बट जब मार्क्स देखते हैं तो उनके मार्क्स जो है वो कम आए होते हैं। अब यहाँ बात रह जाती है क्या गलती होगी। हाँ, कभी-कभी हो जाता है कि पेपर attempt करते हुए आपने टाइम सही से मैनेज नहीं कर पाए, टाइम मैनेजमेंट की थोड़ी प्रॉब्लम होगी तो आपके एक दो क्वेश्चन छूट गए। बट सबसे मेन बात ये आती है कि आपने जितने भी क्वेश्चन attempt किए हैं, अगर मान लो आपने पाँच पाँच नंबर के तीन क्वेश्चन attempt किए हैं, तो जो जो तीन क्वेश्चन attempt किए उनके तो आपको पूरे मार्क्स मिले, है ना। आप जितना भी आप पेपर कर रहे हो उसके पूरे मार्क्स मिले तो फिर तो ये है कि पेपर एक दो क्वेश्चन छूट भी जाता तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आज हम मेन बात करेंगे कि जो तैयारी करनी होती है, देखो वो तो ज़रूरी है क्योंकि बिना तैयारी के आप पेपर में जाओगे तो, तो आप कुछ नहीं कर पाओगे। तो तैयारी के साथ में और एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, वो होती है paper presentation, कि हम पेपर को कैसे प्रेजेंट करते हैं। अब जो एग्जामिनर होता है उसको जो है वो, क्योंकि जब पेपर देखेगा, है ना, अभी कोई पेपर चेक करने बैठा है तो वो देखेगा कि एकदम paper presentation सबसे पहले उस पर उसी की नज़र पड़ती है paper presentation पे, उसके बाद वो अंदर जो मटेरियल है वो बाद में पढ़ना शुरू करता है। तो देखो मटेरियल तो अच्छा होना ही चाहिए जो आप पढ़ के जा रहे हो, ठीक है, तो वो अच्छा ही लिखना, आप ये नहीं वहाँ कहानियाँ लिख के आ जाओ, बीच में गाने लिख के आ जाओ, इससे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, पढ़ेगा भी एग्जामिनर, बट आपकी जो paper presentation है वो भी एग्जामिनर के माइंड में बहुत ज़्यादा स्ट्रक करती है, जिससे आपके नंबर जो है कम और ज़्यादा हो सकते हैं। तो मैंने आज आपको बताना है कि आपको एक पेपर लिखते हुए जो आपने अगर अच्छे मार्क्स लेने हैं, अभी जो हमारा दो हज़ार इक्कीस में आने वाला है ना, प्लस टू और टेंथ के जो पेपर आने वाले हैं बोर्ड के, तो हम वो बात करेंगे पेपर कैसे attempt करें कि जितने भी हम क्वेश्चन करके आ रहे हैं उसके पूरे नंबर तो हमें कम से कम मिले ही, ठीक है। तो हम उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगी कि आपको पेपर कैसे attempt करना चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं ये, ये जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि पेपर कैसे प्रेजेंट करना चाहिए, तो ये जो है प्लस टू वाले बच्चों के लिए भी सेम पैटर्न रहेगा और टेंथ वाले बच्चों के लिए भी सेम पैटर्न जो है वो रहेगा। मतलब आपको सेम जो बातें मैं बताने वाली हूँ वो याद रख के फिर आपने paper attempt करना है, मतलब एक पूरा स्टेंजा। देखो तो paper attempt करते हो सबसे पहले जो आपकी जो मेन बात होती है वो है कि आपने जो भी जैसे भी क्वेश्चन नंबर लिखने होते हैं कि क्वेश्चन नंबर वन पहले attempt किया है ना, फिर क्वेश्चन नंबर टू, तो अगर आप सीक्वेंस में attempt करोगे ऐसे थ्री फोर, तो सीक्वेंस सबसे पहले सीक्वेंस बना के रखो, ठीक है।
सीक्वेंस मतलब एक कॉन्टिन्यूटी में करो, ठीक है, निरंतरता एक बनती रहनी चाहिए कि आपने पहले क्वेश्चन पेपर जो क्वेश्चन है पहला attempt किया, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, जिस तरह से आपका शुरू से एंड तक होता है। या आप दूसरा पैटर्न भी अपना सकते हैं। एक तो आप जो है मतलब कि ऐसे यहाँ शुरू से जो पेपर दिया होता है ना, शुरू से स्टार्ट करके ऐसे कर सकते हैं एक दो तीन, या आप बिल्कुल अंत से शुरू करें, एंड से, ठीक है, अंत से मतलब एंड से पेपर शुरू करें कि आपने लास्ट जो पेपर था, मान लो आपका जो लास्ट जो क्वेश्चन था, मान लो कि आपका पेपर जो लास्ट क्वेश्चन था वो ट्वेंटी क्वेश्चन था लास्ट, तो आप ट्वेंटी attempt करो पहले, फिर नाइनटीन एटीन ऐसे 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 जो है पेपर आप चूज़ करते हो, मतलब एक पैटर्न चूज़ करो। ये नहीं है कि आपने क्वेश्चन नंबर पहला जो वन है वो पहले कर दिया, then आपने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कर दिया, फिर आपने क्वेश्चन नंबर थ्री कर दिया, फिर आपने कोई एटीन कर दिया। एक क्या होता है एग्जामिनर का मूड ख़राब हो जाता है, क्योंकि अभी उसको पूरा एक पेपर उसके सामने पड़ा है, वो क्वेश्चन पेपर पढ़ के फिर आपका चेक कर रहा है, है ना। अभी उसने क्या करना है कि आपका क्वेश्चन नंबर वन चेक किया, फिर एकदम वो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पढ़ेगा जाके वो चेक करेगा, तो इससे मतलब बहुत इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो ये अपने सीक्वेंस भी बना के रखना है। पहली बात तो ये है कि आपका सीक्वेंस होना चाहिए, चाहे आप शुरू से पेपर attempt करो तो एंड तक सारे क्वेश्चन कंटिन्यू करो, ठीक है, या आप जो पेपर है एंड से आप क्वेश्चन करना शुरू करो और फिर शुरू तक उनको लेके आओ, ठीक है। ये बात आपको जो है वो याद रखनी है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि अब हम क्वेश्चन को कैसे attempt करें, ठीक है। सबसे पहले अभी हम बात करेंगे क्वेश्चन कैसे attempt करें। मान लीजिए आप क्वेश्चन नंबर वन जो है वो attempt कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन attempt कर रहे हैं। अब क्वेश्चन देखो कोई भी हो सकता है, जैसे मैं ले लूँ कि आ, सोलर सिस्टम का ले लूँ, जैसे मैं सिक्स्थ क्लास की बात करूँ या टेंथ क्लास के जो भी हमारे टॉपिक है, जैसे सत्ता की साझेदारी जो एक टॉपिक वो है ना टेंथ क्लास में पॉलिटिकल साइंस का है, जैसे मान लो सत्ता की साझेदारी, ये क्वेश्चन attempt करने जा रहे हैं, ठीक है, सत्ता की साझेदारी, ठीक है। मान लीजिए मैं ये क्वेश्चन attempt कर रही हूँ, ठीक है, कि सत्ता के साझेदारी, तो अब मैंने इस क्वेश्चन की शुरुआत कैसे करनी है, एंडिंग कैसे करनी है, वो जो है हमें ध्यान रखना है। मान लीजिए आपके पास ये वाला क्वेश्चन है कि सत्ता की साझेदारी क्या होती है, जो भी उसकी विशेषताएं वगैरह बताइए, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो आपका पहला स्टेप होने वाला है, पहला स्टेप होएगा कि आप इसका मीनिंग लिखोगे, ठीक है, अर्थ लिखोगे, मतलब पहले आप यहाँ मीनिंग या हम हिंदी में कह दें तो अर्थ लिखना है, ठीक है। सबसे पहले आप मीनिंग लिखोगे कि सत्ता की साझेदारी का अर्थ क्या होता है। ऐसे आप जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं ना, वो अगर इंग्लिश में भी ऐसे लिख दें मीनिंग और यहाँ ब्रैकेट में अपना जो है वो अर्थ ऐसे लिख दें, फिर उसके बाद यहाँ से आप एक्सप्लेन करना शुरू कर दो, ऐसे करो, ठीक है, पूरा ऐसे एक्सप्लेन कर दिया। तो हिंदी मीडियम वाले अगर जो हेडिंग वगैरह होती है ना, जो भी क्वेश्चन पेपर में जो हेडिंग होती है, जैसे मान लो ये मीनिंग हेडिंग थी है ना, तो इसको अगर आप इंग्लिश में भी लिख दें साथ में तो बड़ा ज़्यादा फ़र्क पड़ता है कि मैंने हमेशा ये किया है, मैं इंग्लिश में भी लिख दिया करती थी साथ में, ठीक है। तो आपको पहले जो है कोई भी क्वेश्चन शुरू करना है तो सबसे पहले उसका आपने मीनिंग लिखना है। पहला स्टेप होएगा आपका मीनिंग, ठीक है। तो आप यहाँ डालोगे मीनिंग, मीनिंग ऑफ जो भी ऐसे सत्ता की साझेदारी का अर्थ, ऐसे हेडिंग, पहली हेडिंग बन गई, उसका मीनिंग दे देना है आपने, ठीक है। तो सबसे पहला जो पहला स्टेप रहेगा क्वेश्चन attempt करने में कि हम पहला स्टेप मीनिंग लिखेंगे किसी भी क्वेश्चन का, ठीक है। दूसरा, हो सकता है आपके पास उसकी कोई डेफिनेशन हो, परिभाषा हो, ठीक है। अगर आपको परिभाषा है, अगर आप याद करके गए हो, ठीक है, तो दूसरे नंबर पे आपने परिभाषा जो है वहाँ लिख देनी है। वैसे परिभाषा अगर आप याद करके जाओ तो बहुत अच्छी एक इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो परिभाषा भी अगर लिखें आप तो बहुत अच्छी बात है। तो दूसरे पे आपने डेफिनेशन लिखनी है, और ये जो लिखना है हिंदी इंग्लिश में दोनों लिखें, मतलब मैं हिंदी मीडियम वालों को कर रही हूँ, वो इंग्लिश में भी लिख दें साथ में, ठीक है। इंग्लिश वाले तो इंग्लिश में ही लिखेंगे। तो ऐसे अंडरलाइन भी आप उसको कर दें ऐसे, या आप जो है पेन यूज़ कर सकते हैं, ऐसे ब्लैक पेन यूज़ कर लें आप, है ना। जैसे जो हेडिंग, जैसे ये हेडिंग हेडिंग लिखनी है तो आप उसके लिए ब्लैक पेन यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन attempt करते हो सबसे पहले आपने उसका मीनिंग लिखना है, ठीक है। Then उसके बाद आप उसकी डेफिनेशन लिखनी है, ठीक है। फिर तीसरा जो आएगा, फिर आ जाएगा मेन बॉडी जो उसकी होएगी, जो मेन आपने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि सत्ता की साझेदारी का जो है विशेषताएं बताइए, अगर आपसे ये पूछ लिया है तो फिर आएगा तीसरे पे मेन बॉडी। जब पहले पे आपने सत्ता की साझेदारी का अर्थ बता देना है, फिर उसकी जो परिभाषाएं हैं वो लिख देनी है, ठीक है। अर्थ बहुत ज़्यादा मत आप बता देना कि पूरा एक पेज में अर्थ ही लिखे जा रहे हैं, पाँच छः लाइन का अर्थ बता दो बस, पाँच छः का चार पाँच लाइन का आप छोटा सा अर्थ बता दो शॉर्ट में, है ना। और फिर डेफिनेशन लिख दो। मेन बॉडी में क्या करना है, अब मेन बॉडी में है, मान लो आपसे फीचर्स पूछे हैं ना, आपसे तीसरा पॉइंट हमारा आता है, उस जो भी क्वेश्चन है उसकी मेन बॉडी आती है, तीसरा पॉइंट, ठीक है। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा है उन्होंने तो मेन बॉडी में हम कैसे attempt करेंगे, ये नहीं है कि आपने ऐसे की तरह उसको लिखते जाना है। मेन बॉडी में ऐसे ऐसे लिखते गए, पूरा दो तीन पेज हमने ऐसे के भर दिए, बस हम बोल देंगे कि हमारा जो है वो क्वेश्चन हो गया, बस बात खत्म, है ना। इससे आपके नंबर कटते हैं। कभी भी टेंथ क्लास की बात कर रही हूँ मैं, प्लस टू की बात कर रही हूँ, आप जो भी क्वेश्चन पेपर attempt कर रहे हैं उसको ऐसे की फॉर्म में ना लिखें, आप उसको पॉइंट्स में लिखेंगे ना तो आप बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। कि जो ऐसे में लिखते हैं ना वो तो देखने में भी बहुत खास नहीं लगता है, एक रामायण सी ऐसा लगता है लिखी हुई है, है ना। तो जो एग्जामिनर होता है वो आपका ऐसे पढ़ने में इतना इंटरेस्ट नहीं होता है, ठीक है। उसको होता है कि जल्दी से पेपर चेक करना होता है। अगर हेडिंग लिखी होगी तो वो हेडिंग हेडिंग देख के समझ जाएगा कि हाँ ये बच्चे को आता है पेपर, तो हेडिंग से बहुत इफेक्ट पड़ता है, दिखने में भी जो है वो सुंदर लगता है। तो आपने जैसे मेन बॉडी का लिखा, जैसे आपसे फीचर्स पूछे हैं ना, तो आप यहाँ लिख दोगे जो भी सत्ता के साझेदारी की विशेषताएं, ठीक है। ऐसे आप विशेषताएं पूछी हैं अगर, तो आप ऐसे विशेषताएं पाके, ऐसे विशेषताएं पाके फिर उसके बाद आप विशेषताओं में पहली विशेषता लिखोगे ऐसे, ठीक है। उस पहली विशेषता का ऐसे लिख दोगे कि राज्य मतलब कि केंद्र और जैसे सत्ता के दायरे में केंद्र वो राज्य में बंटवारा, है ना, शक्ति का बंटवारा जो क्या होता है ना, केंद्र और राज्य में बंटवारा, ऐसे आपने अपनी हेडिंग बना लेनी है खुद, ऐसे हेडिंग बना के उसको अंडरलाइन कर दिया और ऐसे करके फिर उसके बाद नीचे एक्सप्लेन किया। इसको अंडरलाइन कर दो या फिर आप उसको ब्लैक पेन से लिख दो, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट लिख दिया, फिर दूसरा पॉइंट भी ऐसे हेडिंग पाई, फिर यहाँ से आपने एक्सप्लेन करना शुरू कर दिया, फिर ऐसे ही तीसरा आपने हेडिंग लिखी ऐसे। अगर आप ब्लैक पेन नहीं यूज़ कर रहे हो आप, तो आप ब्लू पेन से ही लिख के बस नीचे से इस तरह से थोड़ा अंडरलाइन कर दो, ठीक है। तो आपको मेन बात याद करनी है क्वेश्चन attempt करते हुए क्या करना है कि पहले तो आपने जो भी आपसे क्वेश्चन पूछा उसका मीनिंग देना है अपने अर्थों में, ठीक है। दूसरा आपने उसकी डेफिनेशन करके जानी है जो कि बहुत ही इफेक्टिव होता है, जिसके आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं, ठीक है। Then उसके बाद जो आपसे मेन क्वेश्चन पूछा है उसको पॉइंट्स में लिखना है, ना कि एसे फॉर्म में। मतलब ये नहीं है कि आपने पूरा यहाँ पर वो बना देना है कि एसे राइटिंग कॉम्पिटिशन हो रहा है, ठीक है। आपने पॉइंट्स में attempt करना है तो आपके नंबर ज़्यादा आएंगे, ठीक है। और जो पॉइंट एक जो लास्ट बात है, ठीक है, एक तो आप ब्लैक पेन यूज़ करें, ब्लैक और ब्लू पेन, तो उससे देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। दूसरा जो हमारा चौथा पॉइंट होएगा वो होएगा कि कंक्लूजन, एक कंक्लूजन लिख के आना है अपने वहाँ पर। कंक्लूजन जैसे निष्कर्ष कहते हैं हिंदी में, ठीक है। आपने उसमें क्या करना है, एक निष्कर्ष भी लिख के आना। जब आपका क्वेश्चन पूरा खत्म हो जाता है, पूरा पॉइंट्स में लिख देना है, है ना। और उसके बाद यहाँ निष्कर्ष लिखना है, ऐसे हेडिंग डाल के कंक्लूजन या निष्कर्ष, है ना। उसके बाद कंक्लूजन में लिखना क्या होता है, जो आपने ऊपर क्वेश्चन में लिखा है उसी की कुछ लाइनें जो हैं वो आप यहाँ कंक्लूड कर दो, बस ऊपर से कुछ दो तीन लाइनें आप उठा के यहाँ लिख दो, बस कंक्लूजन हो गया। तो इस तरह से ये पूरा फॉर्मेट होना चाहिए आपका क्वेश्चन attempt करने का, ठीक है। सबसे पहले मीनिंग लिखना है, फिर डेफिनेशन लिखनी है, फिर पॉइंट्स में लिखना है। सबसे बड़ी बात यह है कि पॉइंट्स में लिखना है और हेडिंग जो है हेडिंग डाल के उनको अंडरलाइन कर दो, नहीं तो ब्लैक पेन से लिख दो और कंक्लूजन भी लिखो। अगर आप ऐसे कोई क्वेश्चन attempt करते हो ना, इन तीन चारों बातों को ध्यान में रख के ना, आपके मार्क्स कहीं नहीं कटने वाले हैं। फिर कई बार क्या होता है कि कुछ बच्चे बहुत पढ़ के डिटेल में जाते हैं पर फिर उनके नंबर कम आता है, बट कुछ होते हैं जो पेपर के कुछ टाइम पहले ही कुछ पढ़ पढ़ लेते हैं थोड़ा बहुत ही, पर वो लिख के बड़े अच्छे से आते हैं, तो उनके नंबर देखना। आप भी कभी कभी बड़े बच्चे ऐसे करते हैं कि भी मेरे को तो उससे ज़्यादा आता था, मैंने तो सारा किया होता, वो तो उसने तो वो तो पढ़ता पुढ़ता भी नहीं, ऐसे कुछ बातें करते हैं ना, तो कि फिर भी उसके नंबर ज़्यादा आए क्योंकि उसने पेपर सही से attempt किया था। आपका एग्जामिनर जैसे इस फॉर्मेट में पेपर देखेगा तो आपके नंबर नहीं कटेंगे कहीं भी। तो यह मटेरियल तो वैल्यूएबल होना ही चाहिए, जो भी आप लिख रहे हो वो सही बातें होनी चाहिए, ठीक है, बट लिखने का एक तरीका भी होना ही चाहिए, ठीक है। और अगर आप इसमें और भी कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हो, ठीक है, जैसे आप जैसे मान लो आपसे पूछा है कि सत्ता के साझेदारी की विशेषताएं बताइए, क्वेश्चन पूछ लिया, तो आप इसमें कुछ ना ऐसे फिगर्स भी बना सकते हो। जैसे मान लो आपने यहाँ लिखा ऐसे सत्ता की साझेदारी की विशेषताएं पूछा, आपने लिखना है सत्ता की साझेदारी, जैसे मान लो यही लिखा है मैंने, सत्ता की साझेदारी की विशेषताएं, ठीक है, मैंने ये लिख दिया। आपसे ये क्वेश्चन पूछा था कि सत्ता की साझेदारी की विशेषताएं बताइए, तो मैंने लिख दिया सत्ता की साझेदारी की विशेषताएं। तो आप इसको क्या करोगे, थोड़ा सा ऐसे अगर आप कर दो, मान लो इसी को आपने ऐसे एक बॉक्स में पा दिया, ठीक है, और कितनी विशेषता, मान लो आपने छः विशेषता लिखनी है, ऐसे कर दो, एक ऐसे कर दो, एक ऐसे कर दो, ठीक है, एक ऐसे कर दो और एक ऐसे। फिर यहाँ कोई विशेषता मान लो आपने ये लिख दिया ना, कोई विशेषता यहाँ लिख दो, उसको ऐसे कर दो, नहीं तो है ना, ऐसे तीनों विशेषता ऐसे लिख के सारी, थोड़ा दूर दूर लिखना पर ऐसा ना हो, ऐसे ये ऐसी एक छोटी सी, बहुत एक पूरे पेज में मत बना देना इसको, छोटी सी जगह पे, मतलब आ, आ, पेज का जो है ऊपर स्टार्टिंग में ऐसे बना दो, फिर उनको पॉइंट्स को पॉइंट में एक्सप्लेन कर दो, ये भी बहुत अच्छा है, ऐसे दिखने में बड़ा अच्छा लगता है। आप कई तरह की फिगर्स बना सकते हो, जैसे मान लो ऐसा आप लिख के हेडिंग तो नीचे पॉइंट्स ऐसे लिख दो, है ना, और और तरह की फिगर्स भी आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप ये पिरामिड टाइप ऐसे यूज़ कर लो, ठीक है, इसमें आप पॉइंट लिख दो ऐसे, पॉइंट नंबर वन, ठीक है, point number two, point number three, ऐसे फोर फाइव, ऐसे उनके पॉइंट का जो मेन हेडिंग है उस मेन हेडिंग को यहाँ थोड़ा सा लिख दो, मेन हेडिंग का नाम लिख दो जस्ट, फिर उनको नीचे वैसे नॉर्मल पॉइंट्स में एक्सप्लेन कर दो। मतलब अगर आप ऐसा कुछ बनाते हो ना, ऐसे फिगर्स वगैरह कुछ बना देते हो तो बड़ा ही अच्छा लगता है देखने में भी एग्जामिनर को कि हाँ, मतलब देखने में ही बड़ा अच्छा लग जाता है, तो उससे बड़ा इफेक्ट पड़ता है। आप ऐसे सर्कल सा भी इसमें भी पॉइंट्स लिख सकते हो, ऐसे बना दिया मान लो, है ना, ये बॉक्सेस से बना दिए, इन बॉक्सेस में जो मेन पॉइंट्स थे उनकी ऐसे हेडिंग लिख दी, नंबर वन हेडिंग टू, ऐसे जो मेन मेन छोटी छोटी जो हेडिंग होती है, जो कि अपने हेडिंग बना के लिखना है, पॉइंट्स में जो लिखना है, है ना, तो उसकी हेडिंग ऐसे इसमें लिख दो मेन मेन, ऐसे फिगर्स वगैरह आप बना दोगे ना तो उससे भी पेपर में बहुत ही वो होता है, ठीक है। और दूसरी बात जो मैंने आपको शुरू में बताई, सीक्वेंस ज़रूर बना के रखना, या तो शुरू से एंड तक पेपर attempt करो या एंड से शुरू करके, मतलब एंड से पेपर शुरू करो और शुरुआत तक लेके आओ, बीच में घिचड़ बिचड़ नहीं पानी कि ये क्वेश्चन attempt कर लिया फिर वो कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, ऐसे नहीं करना है। और जो attempt करने का क्वेश्चन का तरीका वही है, मीनिंग लिखो, डेफिनेशन लिखो, फिर उसके बाद ऐसी आप फिगर्स वगैरह बना दो जो अपने मेन पॉइंट्स देने हैं उनको पॉइंट्स को एक्सप्लेन करो, कंक्लूजन लिखो, ये फॉर्मेट अपनाओ। और ब्लैक और ब्लू पेन आप यूज़ करोगे दोनों हेडिंग के लिए ब्लैक, तो बहुत ही इफेक्टिव ऐसे दिखता है। और हैंड राइटिंग देखो, जिसकी हैंड राइटिंग अच्छी नहीं है तो वो ना ऐसे ज़्यादा पास पास में ना लिखे, जैसे मैंने ये लिखा मान लो सत्ता लिखा मैंने, है ना, ऐसा मैंने सत्ता लिख दिया, मेरी हैंड राइटिंग सही नहीं है, मैं ऐसे भी के लिख रही हूँ फिर कैसे, मतलब थोड़ा अगर जिनकी हैंड राइटिंग सही नहीं है वो थोड़ा खुला खुला लिख सकते हैं, ठीक है। एक शब्द यहाँ लिखा तो थोड़ा सा दूर लिख दिया, फिर थोड़ा सा दूर लिख, जिनकी हैंड राइटिंग सही नहीं है वो थोड़ा खुला खुला लिखे ताकि एग्जामिनर पढ़ भी सके। ये नहीं है कि आप अपनी तरफ से पूरा पेपर दे के आ चुके हो बट एग्जामिनर जब चेक कर रहा है उसको आपके हैंड राइटिंग ही नहीं पल्ले पड़ रही है कि आपने लिखा क्या है उसमें, जब वो पढ़ नहीं पाएगा मार्क्स कैसे देगा। तो हैंड राइटिंग के नंबर भी कट जाते हैं। देखो ज़रूरी नहीं सबकी हैंड राइटिंग ही अच्छी होती है, बट आपने क्या करना है कि पेपर ऐसे लिख के आना है कि एग्जामिनर पढ़ सके, ठीक है, पढ़ने लायक तो छोड़ना है कम से कम उसे, ठीक है। और पॉइंट्स वगैरह में तो लिखना ही है आपने, ठीक है। और जो आपको मेन बातें याद रखनी है इसमें कि ऐसे फिगर्स वगैरह बना देनी है बीच में, जो कि मैंने आपको पूरा भी डिटेल में बताया है, ठीक है। और जैसे आप अभी कोई आप क्वेश्चन attempt कर रहे हो, जैसे मान लो आपने क्वेश्चन नंबर वन किया, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर वन आपका यहाँ हो गया ख़त्म, ठीक है, ये यहाँ ख़त्म हो गया। फिर आप क्या कर रहे हो कि क्वेश्चन नंबर टू भी यहीं से शुरू कर दिया आपने, बिल्कुल ही थोड़ा सा स्पेस छोड़ो उसमें, एक दो लाइन का ऐसे जैसे लाइंस बनी होती है ना, तो कम से कम दो लाइन का स्पेस छोड़ के फिर अगला क्वेश्चन शुरू करो। जैसे ये एक लाइन है, है ना, उसके बाद एक ये थी मान लो, ये दो लाइनें छोड़ के फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर टू स्टार्ट करो, ठीक है। थोड़ा स्पेस देना है, गिचड़ पिचड़ नहीं करनी है उसमें, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, अगर आपका हिंदी या इंग्लिश का पेपर होता है, है ना, तो उसमें आपको पता है एप्लीकेशंस आती हैं लिखने के लिए। एप्लीकेशन हमेशा नए पेज पे स्टार्ट करनी है, ये नहीं है कि आपने जो है मान लो कि क्वेश्चन नंबर बारह attempt किया हुआ था और वो यहाँ ख़त्म हो गया आपके आधे पेज पे जाकर, तो आपने एप्लीकेशन वहीं आधे पेज से स्टार्ट कर दी। नहीं, आप उस जगह को छोड़ दो, वहाँ कोई और क्वेश्चन attempt करना चाहते हो वो कर लो, बट आपने क्या करना है, एप्लीकेशन एक नए पेज से ही स्टार्ट करनी है, ठीक है। एक नए पेज पे स्टार्ट करोगे, क्योंकि इस तरह से एप्लीकेशन का कोई जो एक स्टेंजा होता है वो सब बिगड़ जाता है बिल्कुल ही। आधी एप्लीकेशन यहाँ है आपकी, आधी वहाँ आगे पड़ी हुई है। एक नए पेज पे उसकी शुरुआत करो आप, ठीक है, तो वो रहता है। मतलब अभी ये नहीं कि आप गिचड़ पिचड़ ही कर दो, पेपर ही समझ समझ में ना आए, ठीक है। तो ये है टेंथ और प्लस टू वाले बच्चों के लिए मार्क्स गेन करने के। एक तो पढ़ना तो है आपने, बिना पढ़े तो आपका कुछ नहीं होने वाला है, बट पेपर attempt करने का ये तरीका अपनाओ आप, ठीक है। मतलब पूरा ऐसे बीच में जो फिगर्स डाल देनी है, हेडिंग्स लिखनी है पूरी, और हिंदी मीडियम वाले अगर हेडिंग इंग्लिश में भी लिख दें, इतना एफर्ट तो आप कर सकते हो मार्क्स लेने के लिए, है ना। जितनी आप पढ़ाई करते हो पूरे साल, उन्हीं हेडिंग्स के साथ में इंग्लिश में भी याद कर लो। हिंदी मीडियम वालों का अगर वोकेबलरी भी आपकी बढ़ेगी, आपका ही फ़ायदा है। तो हेडिंग्स को आप इंग्लिश में लिखो, साथ में हिंदी में भी लिख दो अगर आपको नहीं वो हो रहा है तो। अगर खाली आप इंग्लिश में भी लिख दो हेडिंग तो भी कोई बुराई नहीं है, पर इंग्लिश में लिखो, बहुत ही इफ़ेक्ट पड़ता है उस चीज़ का। मैंने तो खुद अपने exams दिए हैं तो मैंने तो यही फार्मूला अपनाया हुआ था। तो आ, मेरे प्लस टू में जो है सारे सब्जेक्ट में अगर मैं बात करूँ 95 से अबव आए थे। तो मैं अगर मेरे पॉलिटिकल साइंस में नाइन्टी नाइन्टी नाइन आए थे प्लस टू में बोर्ड के exam में। तो क्यों? क्योंकि मेरे को स्टेंजा पता था अपना पेपर attempt करने का कि किस तरह से करना है। पढ़ा तो था ही चलो मैंने, पर पेपर attempt करने का भी तरीका मुझे पता था। तो आपने paper presentation इस तरह से करनी है, ठीक है। और अभी आपके exams आने वाले हैं, ठीक है, तो आप अपने exams की तैयारी के लिए मेरा चैनल देख सकते हो, जिस पे मैंने अभी स्टार्ट करवाना है प्लस टू और टेंथ का जो भी पॉलिटिकल साइंस वगैरह जो सब्जेक्ट्स हैं उनका भी यहाँ मैंने पढ़ाना है। अगर आप देखना चाहते हो अपनी तैयारी के लिए तो आप देख सकते हो। मैं और बता सकती हूँ आपको कि किस किस तरह से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, किस किस तरह से आपने attempt करना है, कौन से सब्जेक्ट का क्या करना है, तो वो मैंने आगे बताना है आपके। उसके लिए आप मेरा जो है वो चैनल देख सकते हो, उसके लिए आप सब्सक्राइब कर लेना।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे लगे आपको अपने दोस्तों को भी बताना है कि वो पेपर कैसे अटैम्प्ट करें, तो आप उनको भी शेयर कर सकते हो। Thank you so much guys. जब तक आप इसे देखिए, देन अगर आपको कोई लगता है आगे की वीडियो देखने का, तो मैं टेंथ यहाँ करवाने वाली हूँ प्लस टू और टेंथ के बोर्ड के exams की तैयारी, तो आप उसके लिए देख सकते हो।